Hello friends, online classes YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो यहाँ पे science का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आई हूँ, बायोलॉजी का जीव विज्ञान की शाखा है यानी Branches of biology. तो ये जो टॉपिक है ना इतना इंपॉर्टेंट है कि हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चंस पूछे ही पूछे जाते हैं। आप एक्स वाई जेड कोई सा भी एग्जाम दे लो जिसमें general science वाला पोर्शन आता है, चाहे आप रेलवे का कोई भी एग्जाम दो, चाहे एसएससी का कोई भी एग्जाम दो, चाहे जेएन का एग्जाम दो, चाहे किसी भी स्टेट का एग्जाम दो, हर एग्जाम में डेफिनेटली यहाँ से क्वेश्चंस पूछे ही पूछे जाते हैं। जैसे कि अभी एएलपी और टेक्नीशियन का एग्जाम होने वाला है तो उसमें भी काफी अच्छा वेटेज रहता है science का। तो फ्रेंड्स यहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। आपको करना क्या है, मैं कंप्लीट वीडियो कवर कराऊंगी, आपको स्टार्टिंग से लास्ट तक वीडियो देखना है और हर एक क्वेश्चन का आंसर देते रहना है। चलो फ्रेंड्स बिना किसी देरी के सेशन को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखिएगा सारे के सारे क्वेश्चंस मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लिए हैं जो किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। तो यहाँ पे आज का जो इस टॉपिक का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि जीव विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है। इसको मार्क कर लेना मोस्ट इंपॉर्टेंट करके। फ्रेंड्स जीव विज्ञान की बात करें तो इसका जनक किसे कहा जाता है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन आपके सामने डार्विन, अरस्तु, हैकले और एडवर्ड जेनर। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा इसका, अरस्तु यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखो जीव विज्ञान का जनक पूछे चाहे जंतु विज्ञान का जनक पूछे, क्या आंसर होगा? अरस्तु होगा। तो इसमें आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है ना, अरस्तु ऑप्शन बी, ठीक है ना। फादर ऑफ biology और फादर ऑफ जूलॉजी यानी कि जंतु विज्ञान का जनक और जीव विज्ञान का जनक जो है वो कहा जाता है किसे? अरस्तु को। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो यहाँ पे बोला है जंतु विज्ञान का जनक, क्या पूछा है फ्रेंड्स? जंतु विज्ञान का जनक। जंतु विज्ञान यानी कि फादर ऑफ जूलॉजी। तो मैंने बताया था ना फादर ऑफ biology हो चाहे फादर ऑफ जूलॉजी हो, यानी कि जीव विज्ञान का जनक हो चाहे जंतु विज्ञान का जनक हो, आंसर जाएगा अरस्तु। अरस्तु इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जंतु विज्ञान जिसको जूलॉजी बोलते हैं तो इसमें किसका अध्ययन किया जाता है? ऑप्शन ए कह रहा है केवल जीवित जानवरों का, ऑप्शन बी कह रहा है केवल जीवित वनस्पतियों का, या फिर ऑप्शन सी जीवित और मृत जानवरों का यानी कि दोनों का, या फिर ऑप्शन डी जीवित और मृत वनस्पति दोनों का। तो बताइएगा क्या आंसर होगा। फ्रेंड्स देखो यहाँ पे जूलॉजी की बात करें तो इसमें किया जाता है जीवित और मृत जो जानवर होते हैं ना इनका अध्ययन किया जाता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीव विज्ञान नाम किसने दिया? मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, ऑप्शंस आप सभी के सामने है, बताइएगा फ्रेंड्स क्या आंसर होगा।
अरस्तु, लैमार्क, डार्विन या फिर लीनियस। देखो एक चीज ध्यान रख लेना कि ये जो लैमार्क है ना, लैमार्क ने नाम दिया था जीव विज्ञान, ठीक है ना। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी जो है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, ठीक है। जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? लैमार्क ने किया था, ठीक है। लैमार्क और ट्रेवरिन्स ने किया था, इन दोनों वैज्ञानिकों ने किया था। अगर आपसे पूछा जाए कि कब किया इन्होंने ये जीव विज्ञान नाम का प्रयोग, अगर ये पूछा जाए तो 1801 लिख देना भाई, 1801 में किया था। कब किया था? 1801 में किया था, ठीक है ना। और अगर पूछा जाए कि फादर ऑफ जूलॉजी और फादर ऑफ बायोलॉजी यानी जीव विज्ञान का जनक और जीव विज्ञान जंतु विज्ञान का जनक किसे कहते हैं, तो वो अरस्तु को कहते हैं। दोनों क्वेश्चन अलग अलग है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे औषधि विज्ञान का जनक कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कर लेना। औषधि विज्ञान का जनक, ऑप्शन है डार्विन, हिपोक्रेट्स, हेकल या फिर एडवर्ड जेनर। तो फ्रेंड्स ये जो हिपोक्रेट जो है ना, इनको कहा जाता है, क्या कहा जाता है? औषधि विज्ञान का जनक। तो हम जाएंगे, राइट आंसर होगा ऑप्शन बी के साथ अपन जाएंगे, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, सामान्यतः सूक्ष्म जीव विज्ञान के जनक के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन ए कह रहा है रॉबर्ट हुक को, ऑप्शन बी कह रहा है ल्यूवेनहॉक को, ऑप्शन सी कह रहा है कार्ल लीनियस को या फिर चार्ल्स डार्विन को। तो फ्रेंड्स देखो, सूक्ष्म जीव विज्ञान का जनक जो है ये कहा जाता है किसको? ल्यूवेनहॉक को कहा जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओ? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसका पूरा नाम है एंटोनी फिलिप वॉन ल्यूवेनहॉक, ठीक है ना, ठीक है ना फ्रेंड्स। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा ये बताओ कवक का अध्ययन जो है उसे क्या कहा जाता है? कवक का अध्ययन मोस्ट इंपॉर्टेंट। ऑप्शन ए कह रहा है माइकोलॉजी या फिर पैरासाइटोलॉजी या फिर बैक्टीरियोलॉजी या फिर इकोलॉजी। तो फ्रेंड्स बोला गया है यहाँ पे कवक का अध्ययन, तो जो कवक का है ना उसका अध्ययन कहा जाता है माइकोलॉजी। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए जो है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कर सकते हो। इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं ना अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। माइकोलॉजी कवकों का अध्ययन होता है, और जो फाइकोलॉजी है उसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है, एंथोलॉजी में पुष्पों का किया जाता है, पोमोलॉजी जो है उसमें फलों का किया जाता है। तो इस तरह के एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, टैक्सिकोलॉजी का संबंध किससे है? टैक्सिकोलॉजी, वायरस, बैक्टीरिया, रोग या फिर विष। तो फ्रेंड्स टैक्सिकोलॉजी जो है इसका संबंध है विषों से, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी जो है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ बोला गया है कि इनमें से कौन सा है, इनमें से किसमें पौधों का भौतिकी और भारी संरचना, जो पौधे होते हैं ना उसकी भौतिक और भारी संरचना जो होती है उसका अध्ययन किया जाता है किसमें? ऑप्शन है फिजियोलॉजी, शरीर रचना विज्ञान या फिर फाइटोमॉर्फोलॉजी या फिर कोशिका विज्ञान। तो फ्रेंड्स राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये फाइटोमॉर्फोलॉजी जो है इसमें पौधे जो होते हैं उसकी भौतिकी रूप और जो भारी संरचना है ना उसका अध्ययन किया जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो फ्रेंड्स आप एक चीज नोटिस कर रहे होंगे, अपन बिल्कुल भी किसी का टाइम वेस्ट नहीं कर रहे हैं, बस ज्यादा से हमारा मोटो यही है कि आलतू फालतू बात ना करके ज्यादा से ज्यादा टाइम का यूज करें और कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को अपन कंप्लीट कवर करें। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण और पद्धति का जो अध्ययन है ना, इसके इस ज्ञान को मशीनी जगत में उपयोग करने को क्या कहा जाता है बताओ। जैविक जगत में होने वाला कार्य, गुण और पद्धति के अध्ययन के इस ज्ञान को मशीनी जगत में क्या बोला है, मशीनी जगत में उपयोग करने को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है बायोनिक्स, बायोनोमिक्स, बायोनोमी या फिर बायोमेट्री। तो ये कहा जाता है बायोनिक्स कहा जाता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए जो है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आसपास का जो वातावरण है इसमें पशु और पौधों की प्रणालियों और पादप के संबंध में जो अध्ययन होता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए कह रहा है पारिस्थितिकी विज्ञान या फिर नृजाति विज्ञान या फिर वंशावली विज्ञान या फिर प्रतिभा शास्त्र। तो फ्रेंड्स इसको कहा जाता है पारिस्थितिकी विज्ञान। तो राइट आंसर यहाँ पे जो होगा वो होगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ बोला जा रहा है विटीकल्चर जो है इसका संबंध बताओ किससे है, यानी कि विटीकल्चर जो है इसके बारे में आपको बताना है। ऑप्शन ए कह रहा है संतरे के उत्पादन से, ऑप्शन बी कह रहा है अंगूर के उत्पादन से, ऑप्शन सी कह रहा है सेब के उत्पादन से या फिर ऑप्शन डी केसर के उत्पादन से। तो विटीकल्चर की बात करें तो इसका संबंध है अंगूर के उत्पादन से। इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, आप देख सकते हो ये आरएस के एग्जाम में भी पूछा गया है। फ्रेंड्स इस तरह के एग्जाम में क्वेश्चंस अक्सर पूछे ही पूछे जाते हैं।
विटीकल्चर हो गया, जैसे विटीकल्चर का तो अंगूर से है, और ये जो है ना एपीकल्चर, उसका संबंध होता है मधुमक्खी पालन पालन से होता है। देन सेरीकल्चर का होता है रेशम कीट पालन से होता है। पीसी कल्चर का होता है मत्स्य पालन से होता है। और जो सिल्वीकल्चर है उसका संबंध होता है काष्ठी पेड़ों से। तो इस तरह के एग्जाम में देखने को मिलता है क्वेश्चंस। अच्छा, आपको बताना है प्रतिरक्षा तकनीक का विकास किसने किया था? ऑप्शन है Joseph Lister, Louis Pasteur, Edward Jenner या फिर रॉबर्ट कोच ने। तो प्रतिरक्षा तकनीक जो है इसका विकास किया था एडवर्ड जेनर ने किया था। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मधुमक्खी के प्रजनन एवं प्रबंधन को क्या कहते हैं? तो अभी मैंने बताया था मधुमक्खी का, मैंने क्या बताया था? एपीकल्चर। तो आप देखो कौन से ऑप्शन में है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है एपीकल्चर। पीसी कल्चर का अभी भी मैंने बताया था पिछले क्वेश्चन में, पीसी कल्चर में जो है वो किसका अध्ययन किया जाता है? मत्स्य पालन का अध्ययन किया जाता है, ठीक है, मत्स्य पालन। और जो सिल्वीकल्चर है, सिल्वीकल्चर इसमें किया जाता है काष्ठी पेड़ों का संवर्धन, ठीक है ना। और जो सेरीकल्चर जो है ना, सेरीकल्चर इसमें किया जाता है रेशम कीट का, रेशम कीट पालन का। रेशम, देखो मैंने यहाँ पे लिख दिया है रेशम कीट, रेशम कीट पालन का अध्ययन, रेशम कीट पालन का अध्ययन किया जाता है सेरीकल्चर में, बहुत ज्यादा बार पूछा गया है। सिल्वीकल्चर का मैंने बता ही दिया। और जो पीसी कल्चर है ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, तो इसमें मत्स्य पालन, ठीक है, मत्स्य पालन, ओके। तो ये सारी चीजें ध्यान रखनी है। चलो नेक्स्ट, वृद्ध संवर्धन किसका अध्ययन है? वृद्ध संवर्धन, ऑप्शन है वृक्षों एवं वनस्पति की खेती, पादप जीव का विज्ञान, बागवानी कला या फिर फैसले उगाने, फसलें उगाने की कला। तो राइट आंसर हो जाएगा वृद्ध संवर्धन पूछा गया है तो वृक्ष और वनस्पति की खेती जो है उसका अध्ययन, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा वृद्ध वृक्ष संवर्धन किसका अध्ययन है? वृक्ष, जो वृक्ष होते हैं और वनस्पति होते हैं उसकी खेती का। नेक्स्ट क्वेश्चन, चट्टानी स्तरों पर लाइकेन विकास को क्या कहते हैं? लाइकेन विकास को ऑप्शन है, ऑप्शन यहाँ पे दिए है लिंगिकोलस, टेरिकोलस, कॉर्टिकोलस या फिर सेक्सिकोलस। तो इसे कहा जाता है ऑप्शन डी, चट्टानी स्तर पर जो लाइकेन का विकास होता है उसको सेक्सिकोलन कोलस बोलते हैं, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बोला है अंगुली लेखन विज्ञान, जो अंगुली लेखन विज्ञान होता है उसको सामान्यतः किस नाम से जानते हैं? ऑप्शन है कार्बन काल निर्धारण, जल छाप, अंगुली छाप या फिर इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा अंगुली लेखन विज्ञान जो है उसको सामान्यतः हम जानते हैं अंगुली छाप के नाम से, ऑप्शन सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवाणु की खोज किसने की? Most important, very very important, mark कर लो। बैक्टीरिया की खोज किसने की थी? ऑप्शन है एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक, रॉबर्ट हॉक या रॉबर्ट ब्राउन या फिर रॉबर्ट हुक या फिर रॉबर्ट कोच। तो जो एंटोनी ल्यूवेनहॉक जो है इन्होंने खोज की थी किसकी? बैक्टीरिया की, जिसको अपन बोलते हैं जीवाणु। नेक्स्ट, जो नवजात शिशु है उसकी तीन माह तक की आयु है ना, देखो तीन माह तक की आयु, उसके अध्ययन को क्या कहते हैं? ऑप्शंस है कोरोलॉजी, कॉन्कोलॉजी, निमाटोलॉजी या फिर नियनोटोलॉजी। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नवजात शिशु की तीन माह तक की, तीन महीने तक का जो अध्ययन होता है ना उसे कहा जाता है नियोनेटोलॉजी, option D. Next question, विज्ञान के उस शाखा का नाम बताइए जिसमें आनुवांशिकी यानी कि जेनेटिक अभियांत्रिकी के द्वारा मानव प्रजाति में सुधार लाया जाता है, वो किस नाम से जानी जाती है? ऑप्शंस है यूथेनिक्स के नाम से, यूजेनिक्स के नाम से, एंथोलॉजी के नाम से या फिर यूफेनिक्स के नाम से। तो फ्रेंड्स इसे जाना जाता है किसके नाम से? ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है यूजेनिक्स के नाम से। विज्ञान की वो शाखा जिसमें आनुवांशिकी यानी कि जेनेटिक्स अभियांत्रिकी की जो है ना उसके द्वारा मानव प्रजाति में सुधार लाया जाता है उसको यूजेनिक्स के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, प्राणी प्राणी विज्ञान की उस शाखा का नाम बताओ जिसमें पशु व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन है पारिस्थितिकी, शरीर विज्ञान, जीव पारिस्थितिकी या फिर इथोलॉजी। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा इथोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुणसूत्र की आकृति विज्ञान का अच्छी तरह से अध्ययन किससे किया जा सकता है? ऑप्शन ए कह रहा है अंतरावस्था, पूर्वावस्था, मध्यावस्था या फिर जाइगोटीन। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा मध्यावस्था, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपसे पूछा गया है कि कोशिकाओं के अध्ययन को और क्या कहा जाता है? ऑप्शन है साइटोलॉजी, फिजियोलॉजी, न्यूक्लियोलॉजी या फिर सेलोलॉजी। तो कोशिकाओं के अध्ययन जो है इसको हम कहते हैं साइटोलॉजी। क्या कहते हैं? Cytology. Option A correct answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मृदा से संबंधित विज्ञान क्या कहलाता है? मृदा विज्ञान, शिक्षा शास्त्र, पारिस्थितिकी या फिर पोमोलॉजी। तो फ्रेंड्स मृदा यानी मिट्टी से रिलेटेड जो संबंधित जो विज्ञान होता है उसको हम कहते हैं मृदा विज्ञान कहते हैं। तो देखो नॉर्मल सा क्वेश्चन है, इजीली आंसर कर सकते हो, ऑप्शन है मृदा विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण विज्ञान की कौन सी शाखा के अंतर्गत आता है? बताओ।
बताइएगा क्या आंसर होगा। प्रतिमा विज्ञान, मुद्रा शास्त्र, म्यूजियोलॉजी या फिर एपिग्राफी। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा कि ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण विज्ञान जो है वो म्यूजियोलॉजी के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिर्मिकोलॉजी जो है इसमें किसका अध्ययन किया जाता है? मिर्मिकोलॉजी में, मिर्मिकोलॉजी का बताओ। मिर्मिकोलॉजी जो है इसमें अध्ययन किया जाता है, जो चींटी होती है ना उसका अध्ययन किया जाता है मिर्मिकोलॉजी में। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर बताओ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? फ्रेंड्स क्वेश्चन पूछा गया है कि जीवों के संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन जो होता है उसको बताइए, उसे क्या कहा जाता है, बताइएगा। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा, इसे कहा जाता है इम्यूनोलॉजी कहा जाता है। Very very important, very very important. बताइएगा क्या आंसर होगा। आंसर आपके सामने आ ही चुका है तो आप इजीली आंसर कर सकते हो इसका, ठीक है ना। जब भी आपसे पूछा जाए आप इजीली आंसर दे सकते हो। अच्छा रुको एक सेकंड, हाँ मिर्मिकोलॉजी हो ही गया था अपना। हाँ इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, इस पे ऐतिहासिक बोला गया है यहाँ पे, है ना, पूरा लेख जिसे अपन बोलते हैं ऐतिहासिक। तो जो ऐतिहासिक, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है, ऐतिहासिक बोला ना, ऐतिहासिक लेखों का संरचना, तो ऐतिहासिक लेखों का यहाँ पे ऑप्शन सी नहीं होगा, इसमें ऑप्शन डी होगा, इसको करेक्ट कीजिएगा, इसको करेक्ट कीजिएगा, यहाँ पे ऑप्शन डी होगा, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। एपिग्राफी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, एपिग्राफी, इसको करेक्ट कर लेना। मिर्मिकोलॉजी में अध्ययन किया जाता है चींटियों का, और जीवों के संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन जो है वो किसमें किया जाता है, इम्यूनोलॉजी में। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है इम्यूनोलॉजी। हाँ इसका बताओ, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मोलस्क का समुदाय जो है ना, इसके जंतुओं के कवक, कवच जो होता है उसका अध्ययन क्या कहलाता है, इकोलॉजी, कॉन्कोलॉजी, पारोलॉजी या फिर मेलेकोलॉजी। तो ये कहला जाता है कॉन्कोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है, कॉन्कोलॉजी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, option B correct answer है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ बोला गया है कि जंतु विज्ञान की वो शाखा बताओ जिसके अंतर्गत जंतु की भारी आकृति और भारी संरचना जो है इसका अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन है फिजियोलॉजी, एम्ब्रियोलॉजी, मॉर्फोलॉजी या फिर इथोलॉजी। तो राइट आंसर हो जाएगा मॉर्फोलॉजी, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। इसके अंतर्गत क्या किया जाता है, जो जंतु होता है ना उसकी भारी आकृति और भारी संरचना का अध्ययन किया जाता है।
नेक्स्ट, मांसपेशियों का अध्ययन क्या कहलाता है? ऑप्शन है माइकोलॉजी, मायोलॉजी, मैस्थोलॉजी या फिर नेफ्रोलॉजी। फ्रेंड्स, मांसपेशियों का अध्ययन कहलाता है मायोलॉजी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुवांशिकी किससे संबंधित है? ऑप्शन है अनुवांशिकता, रक्तचाप, पाचन तंत्र या फिर श्वसन तंत्र। तो ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये तो देखते ही आंसर आना चाहिए था कि अनुवांशिकता का संबंध है अनुवांशिकता से, जेनेटिक्स। एरेनियोलॉजी का संबंध बताओ किससे है, यानी इसमें किसका अध्ययन किया जाता है? माहू का अध्ययन, मकड़ों का अध्ययन, मक्खी पालन या फिर वेरूथी का अध्ययन। तो फ्रेंड्स ये एरेनियोलॉजी जो है ना, इसमें जो मकड़े होते हैं ना उसका अध्ययन किया जाता है। तो right answer option B. Next question, मनुष्य के वातावरण को सुधारने से नस्ल सुधारना क्या कहलाता है? ऑप्शन से यूजेनिक्स, यूथेनिक्स, जीवाश्म या फिर उद्विकास। मनुष्य के वातावरण को सुधारने से नस्ल सुधारना जो है उसे यूथेनिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं? Eugenics, option B. Next question, मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा को क्या कहा जाता है? फिजियोलॉजी, एनाटॉमी, बायोकेमिस्ट्री या फिर डर्मेटोलॉजी। तो फ्रेंड्स इसे कहते हैं डर्मेटोलॉजी। देखो यहाँ पे ये जो रूट वर्ड है डर्म जो है ना वो रूट वर्ड होता है स्किन, त्वचा से रिलेटेड। तो जहां भी डर्मेटोलॉजी यानी डर्म वर्ड आ गया ना, इसका मतलब स्किन से रिलेटेड बात हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट, वंशागति नियमों का अध्ययन जो है उसे क्या कहा जाता है? वर्गीकरण विज्ञान, कोशिका विज्ञान, अनुवांशिकी या फिर पारिस्थितिकी। फ्रेंड्स वंशागति के नियमों का अध्ययन जो है उसे अनुवांशिकी कहते हैं। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी अनुवांशिकी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीमेटोलॉजी किससे संबंधित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ऊतक, विषाणु, जीवद्रव या फिर कोशिका। हीमेटोलॉजी जो है इसका संबंध होता है टिश्यू से, यानी ऊतक, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, जंतु विज्ञान की वो शाखा बताइए जिसके अंतर्गत आनुवांशिकी लक्षण और उसकी वंशागति का अध्ययन किया जाता है, वो क्या कहलाती है? इकोलॉजी, साइटोलॉजी, जियोलॉजी या फिर जेनेटिक्स। तो फ्रेंड्स इसको कहा जाता है genetics, option D correct answer है। नेक्स्ट, ऊतक जो होता है टिश्यू, इसकी रचना के अध्ययन से संबंधित विज्ञान क्या कहलाता है? ऑप्शन है साइटोलॉजी, माइकोलॉजी, हिस्टोलॉजी या फिर एनाटॉमी। तो इसे कहा जाता है हिस्टोलॉजी कहा जाता है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है हिस्टोलॉजी। नेक्स्ट, जो टिश्यू कल्चर है इसके अध्ययन जो है इसका बताइएगा किसके लिए उपयोगी। टिश्यू कल्चर की बात हो रही है। ऑप्शंस आप सभी के सामने हैं, जीव जंतुओं के लिए, पौधों के लिए, कीड़े मकोड़ों के लिए या फिर अनुवांशिकी के लिए। तो ये टिश्यू कल्चर की बात हुई है तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है अनुवांशिकी के लिए।
फॉसिल्स जिसे जीवाश्म बोलते हैं, इसके अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो ये तो इजी सा क्वेश्चन है। जीवाश्म की बात हुई है तो ऑब्वियस की बात है, इसके अध्ययन को जीवाश्म विज्ञान कहते हैं, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, शैवाल विज्ञान जो है, शैवाल विज्ञान इसमें किसका अध्ययन होता है? तो शैवाल विज्ञान की बात हो रही है तो शैवालों का अध्ययन होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, है ना। और अगर जैसे यहाँ पे ऑप्शन दिए होते हैं माइकोलॉजी, फाइकोलॉजी, एंथोलॉजी, पीसीकल्चर, तो उस केस में आंसर होता है फाइकोलॉजी, क्योंकि फाइकोलॉजी में अध्ययन होता है शैवालों का और माइकोलॉजी में होता है कवकों का। नेक्स्ट, कीट जो होते हैं इंसेक्ट, इसके वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं? इचियोलॉजी, एंटोमोलॉजी, पैरासिटोलॉजी या फिर मैकोलॉजी। तो इसे कहा जाता है एंटोमोलॉजी कहा जाता है, एंटोमोलॉजी, ऑप्शन बी। चलो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुवांशिकता का जो नियम है वो किसने प्रस्तुत किया था? मॉर्गन ने, मेंडल ने, बेटसन ने या फिर माइकेली ने? तो अनुवांशिकता का जो नियम है उसको मॉर्गन के द्वारा प्रस्तुत किया गया था, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, जंतु विज्ञान की उस शाखा को क्या कहते हैं जिसमें प्राणी मात्र के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है? तो फ्रेंड्स उसे कहा जाता है जीव पारिस्थितिकी कहते हैं। क्या कहते हैं? जीव पारिस्थितिकी कहते हैं, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, हृदय और उससे संबंधित जो भी अध्ययन होता है उसके विज्ञान को क्या कहा जाता है? फ्रेंड्स हार्ट से रिलेटेड बात हो रही है तो हार्ट का जो रूट वर्ड होता है ना वो होता है कार्डियो। क्या होता है? कार्डियो। अब ये कार्डियो है, इसमें एक और वर्ड मैं लगा दूं लोजी। लोजी का मतलब होता है अध्ययन। क्या होता है? लोजी का मतलब होता है अध्ययन। देखो कार्डियो का मतलब हृदय, हार्ट, और लोजी का मतलब अध्ययन। तो हार्ट से रिलेटेड जो भी डिसीज होती है उसका अध्ययन किया जाता है कार्डियोलॉजी में, option A. Next question, exo जीवा जीव विज्ञान में निम्नलिखित में से किसका अध्ययन किया जाता है? एक्सो जीव विज्ञान जो है ना, इसमें अध्ययन किया जाता है बाह्य ग्रह तथा अंतरिक्ष में जीवन जो है उसका अध्ययन किया जाता है एक्सो जीव विज्ञान में। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट, वृद्धावस्था एवं काल प्रभावन के विषय में ज्ञान प्राप्त करने की विद्या को क्या कहते हैं? ऑन्कोलॉजी, जेरेंटोलॉजी, टेरेंटोलॉजी या फिर ऑर्निथोलॉजी। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। ऑन्कोलॉजी जो इसमें कैंसर का अध्ययन किया जाता है, ऑर्निथोलॉजी जो है इसमें पक्षियों का किया जाता है। चलो नेक्स्ट, मनुष्य में परजीवी ग्रसन पैदा करने वाले कृमि जो होते हैं उसके अध्ययन को क्या कहते हैं? हेलमिंथोलॉजी, हर्पिटोलॉजी, इथोलॉजी या फिर मेलेकोलॉजी। तो फ्रेंड्स इसे कहा जाता है हेलमिंथोलॉजी। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Option A helminthology. Next, araneology जो है इसमें किसका अध्ययन किया जाता है? माहू का अध्ययन, मकड़ों का अध्ययन, मक्खी पालन या फिर बरूथी का अध्ययन। तो फ्रेंड्स इसमें किया जाता है जो मकड़े होते हैं उसका अध्ययन किया जाता है एरेनियोलॉजी में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्परिवर्तन का जो सिद्धांत है ये किससे प्रतिपा किसने प्रतिपादित किया था? हेक्सले ने, डार्विन ने, लैमार्क ने या फिर डी ब्रिज ने? तो ये जो डी ब्रिज है इन्होंने उत्परिवर्तन के सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। तो आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त में एंटीबॉडी और एंटीजन जो है इसके अध्ययन को क्या कहते हैं? हिस्टोलॉजी, गायनिकोलॉजी, सीरोलॉजी या फिर बायोलॉजी। तो फ्रेंड्स इसे कहा जाता है सीरोलॉजी कहा जाता है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है, सीरोलॉजी। ब्लड में जो एंटीबॉडी और एंटीजन का अध्ययन है उसको सीरोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तितलियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? एंथोलॉजी, मर्मिकोलॉजी, लेपिडोटेरियोलॉजी या फिर पॉलिनोलॉजी। तो राइट आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन सी, लेपिडोटेरियोलॉजी कहा जाता है। इसमें अध्ययन किया जाता है तितलियों का। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? पिछले एक क्वेश्चन में मैंने डिस्कस भी किया है, ऑर्निथोलॉजी में अध्ययन किया जाता है पक्षियों का। ये जो ऑर्निथो, ये जो ऑर्निथो है ना फ्रेंड्स, ऑर्निथो ये रूट वर्ड है किसका? पक्षियों का, और लॉजी का मतलब अध्ययन। नेक्स्ट, मछलियों से संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है? लेपिडोटेरियोलॉजी या फिर इथोलॉजी या फिर सिक्रोटोलॉजी या फिर क्रिप्टोलॉजी। तो राइट आंसर हो जाएगा एथोलॉजी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। मछलियों से संबंधित पूछा था इसमें, ठीक है। अच्छा, जो जीव जो होते हैं, जीवों की उत्पत्ति का आधुनिक विचारधारा जो है वो किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? जीवों की उत्पत्ति की आधुनिक विचारधारा जो है इसको प्रस्तुत किया था किसने? ओपेरिन ने किया था। किसने किया था? ओपेरिन ने। तो right answer option D. Next, कीट संवर्धन क्या है? कीट संवर्धन, तो कीटों की बात हो रही है तो आप इजीली आंसर कर सकते हो इसका। तो कीट संवर्धक क्या है? कीट जो होते हैं उसकी वृद्धि करने का विज्ञान। कीट जो होते हैं, कीट, कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान क्या कहलाता है? कीट संवर्धक कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सजावटी झाड़ी और झाड़ियों का जो संवर्धन है उससे संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है?
ओलेरीकल्चर, सिल्वीकल्चर, एग्रोनॉमी या फिर आर्बोरिकल्चर। तो इसे कहा जाता है arboriculture, option D correct answer हो जाएगा। सिल्वीकल्चर जो है उसमें काष्ठी पेड़ों का संवर्धन जो है उसका अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओडेंटोलॉजी विज्ञान की वो शाखा है जिसके अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। अब देखो फ्रेंड्स, एक चीज मैं बताती हूँ आपको, यहाँ पे ये रूट वर्ड देखना, ओडेंटो, क्या ओडेंटो जो रूट वर्ड है वो किससे रिलेटेड होता है? दांतों से रिलेटेड, टीथ, ठीक है, तो दांतों से रिलेटेड है। और लॉजी का मतलब क्या हो गया? अध्ययन। तो दांतों से रिलेटेड अध्ययन किसमें किया जाता है? ओडेंटोलॉजी में। तो राइट आंसर हो जाएगा option C. Next question, herpetology में किसका अध्ययन किया जाता है? ऑप्शन है सरीसृपों का, उभयचरों का, सरीसृप और उभयचरों का या फिर पक्षियों का। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा सरीसृप और जो उभयचर है ना, इसका अध्ययन किसमें किया जाता है? इसका अध्ययन किया जाता है हर्पेटोलॉजी में। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, फफूंद या फिर हम कहें कवक, जिसे फंगस अपन बोलते हैं, इसके अध्ययन को क्या कहते हैं? तो इसके अध्ययन को कहते हैं कवक विज्ञान। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है कवक विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से जीव विज्ञान की वो कौन सी शाखा है, वो कौन सी शाखा आनुवांशिकता और विविधताओं के अध्ययन से संबंधित है? उस शाखा का नाम बताओ। सूक्ष्म जीव विज्ञान, प्रतिरक्षा विज्ञान, आनुवांशिकी या फिर कीट विज्ञान। तो ये जो अनुवांशिकी है ना, इसका तो देखते आंसर कर सकते हो, कुछ भी नहीं है इसमें। अनुवांशिकता की बात हो रही है तो अनुवांशिकी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट, इसका आंसर बताओ आप सभी लोग कि जीवों के उनके पर्यावरण से संबंधित जो अध्ययन होता है ना, उसे क्या कहते हैं? तो जो जीव होते हैं उसके उनका जो पर्यावरण है उससे संबंधित अध्ययन जो है उसको पारिस्थितिकी विज्ञान कहते हैं। ऑप्शन डी पारिस्थितिकी विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवाणु को जीवाणु जो है उसके वर्गीकरण के अध्ययन को क्या कहा जाता है? जीवाणुओं के वर्गीकरण का अध्ययन जो है उसको कहा जाता है टैक्सोनॉमी कहा जाता है, option C taxonomy. Next question, palaeontology किसका अध्ययन है? दिमाग, पादप, प्राइमेट्स या फिर जीवाश्म। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा जीवाश्म। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। पैलियोडेंटोलॉजी किसका अध्ययन है? जीवाश्म, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मछलियों से संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है? मछलियों से संबंधित, देखो ये क्वेश्चन ऑलरेडी मैं करा चुकी हूँ, इथियोलॉजी मैंने आपको बताया था, आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन सी इथियोलॉजी जो है इसमें अध्ययन किया जाता है मछलियों का।
नेक्स्ट, जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? ऑप्शन ए कह रहा है जीवाश्म विज्ञान, कार्टोग्राफी, जियोग्राफी या फिर डेमोग्राफी। तो डेमोग्राफी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है डेमोग्राफी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विज्ञान की वो शाखा बताइए, विज्ञान की शाखा, देखो यहाँ पे एक शाखा का नाम दे रखा है न्यूरोलॉजी। तो ये जो न्यूरोलॉजी है इसमें कौन से अंग का अध्ययन किया जाता है न्यूरोलॉजी में? तो न्यूरोलॉजी में किया जाता है स्नायु तंत्र जो है उसका अध्ययन किया जाता है। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनसंख्या का अध्ययन, ये क्वेश्चन शायद रिपीट हुआ है, हाँ ये मैं बता चुकी हूँ, ऑप्शन सी डेमोग्राफी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ इस क्वेश्चन को अपन देखते हैं। पीडियाट्रिक्स निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? ऑप्शन है अस्थि रोग, हृदय रोग, शिशु रोग या फिर नेत्र रोग। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा शिशु रोग, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा शिशु रोग, ऑप्शन सी। अब देखो हृदय रोग से रिलेटेड क्या है? कार्डियोलॉजी, और अस्थि रोग से रिलेटेड ऑस्टियोलॉजी, ये भी ध्यान रखना, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, अस्थियों का जो अध्ययन है वो किस शाखा में किया जाता है? तो अभी पिछले क्वेश्चन में मैंने बताया था ऑस्टियोलॉजी, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑस्टियोलॉजी जो है इसमें अध्ययन किया जाता है बोन्स यानी हड्डियों से रिलेटेड, अस्थियों से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन, घाव का अध्ययन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, क्या कहलाता है? कालोलॉजी, ऑन्कोलॉजी, ट्रोमेटोलॉजी या फिर डर्मेटोलॉजी। तो फ्रेंड्स इसे कहा जाता है ट्रोमेटोलॉजी जो है इसमें अध्ययन किया जाता है घावों का, और जो ऑन्कोलॉजी है इसमें अध्ययन किया जाता है कैंसर का, ठीक है, ये भी ध्यान रखना। डर्मेटोलॉजी जो है, डर्मेटोलॉजी इसमें स्किन यानी त्वचा का जो स्किन से रिलेटेड अध्ययन जो है वो किया जाता है डर्मेटोलॉजी में। नीलका विहीन ग्रंथियों का अध्ययन करने वाली जंतु विज्ञान की शाखा कौन सी है, उसका नाम बताओ। एम्ब्रियोलॉजी, एंडोक्राइनोलॉजी, इकोलॉजी या फिर यूथेनिक्स। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा एंडोक्राइनोलॉजी करेक्ट आंसर है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है इसका। नेक्स्ट, उस विज्ञान को जो अनुवांशिकता के जो नियम है इसके द्वारा मानव जाति की उन्नति का अध्ययन करता है उसे क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स उसे कहा जाता है यूजेनिक्स कहते हैं। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी जो है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, रेशम पालन, रेशम पालन कहलाता है। फ्रेंड्स रेशम पालन को कहते हैं सेरीकल्चर। अब देख लो कौन से ऑप्शन में है, सेरीकल्चर दिखाई दे रहा है अपन को ऑप्शन बी में, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी। एपीकल्चर जो है इसमें किया जाता है मधुमक्खियों का, मधुमक्खी पालन का अध्ययन किया जाता है, ये भी ध्यान रखना है। पीसी कल्चर जो है, पीसी कल्चर भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है। पीसी कल्चर में मत्स्य।
ठीक है, मत्स्य जो है ना, मत्स्य पालन का अध्ययन वो किया जाता है पीसी कल्चर में, ये भी ध्यान रखना। एपीकल्चर में मधुमक्खियों का। तो फ्रेंड्स देखो, इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस थे उन सभी क्वेश्चंस को अपन ने इस वीडियो में कंप्लीट कवर किया है। आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। साथ ही आप में से चैनल पे कोई नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ ही साथ ये बेल आइकॉन आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, तो फ्रेंड्स इस बेल आइकॉन पे क्लिक कर लीजिए ताकि आपको जो भी हम वीडियोस डालेंगे उसके नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। Okay, thank you for watching this video.